हेलो एवरीवन, आपने सुना होगा कई बार आपको आवाज़ सुनाई देती होगी जागते रहो, और I think so this is the right time जब आपको जगते रहना है। और उसका रीज़न क्या है, प्रैक्टिकल्स का टाइम स्टार्ट हो चुका है बोर्ड के पर्टिकुलरली, और ये प्रैक्टिकल्स आपके लिए उतने ही इंपॉर्टेंट हैं जितना इंपॉर्टेंट मेरे लिए आपको कुछ मटेरियल प्रोवाइड करवाना जो आपके काम आए। तो आज का जो वीडियो है basically it's related to class twelfth history, और मुझसे स्पेशली एक मैसेज के थ्रू बोला गया था, और इवन मैं आपको कहता भी हूँ, आपको किसी भी तरह का कोई मटेरियल कहीं अवेलेबल नहीं हो पा रहा, कम से कम आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को वीडियो की ज़रूर देखिए, वहाँ पर आपको कुछ मटेरियल भी मिलेगा। और इसके अलावा अगर आपको कुछ कंटेंट जो आप चाहते हैं कि अवेलेबल नहीं हो पा रहा कहीं भी, मैं वो प्रोवाइड करवाऊंगा। तो आज की वीडियो का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका स्वागत करूंगा अपने चैनल पर Taran Sir Classes में, और वीडियो है MAHABHARATA के टॉपिक पर, क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का चैप्टर है। अगर आपने उस पर अपना वाइवा तैयार किया है तो शुरू करते हैं questions without getting late. So start करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर अगर आपका वाइवा है इसी टॉपिक पर, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है यहाँ, which language is use to write MAHABHARATA। अब MAHABHARATA के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज की गई है लिखने के लिए उसको, तो यहाँ पर नो डाउट अगर हम बात करें बहुत सारी लैंग्वेजेस की, उसमें चाहे पर्शियन भी आती है, लेकिन यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है वो है संस्कृत। जिस MAHABHARATA को हम जानते हैं, जिस ग्रंथ को हम जानते हैं, उसके लिए जो लैंग्वेज यूज की गई है वो है Sanskrit. So Sanskrit is the right answer. Next question है आपका, how can you say that the language of MAHABHARATA is easy as compare to other text. अब अदर टेक्स्ट का मतलब क्या होता है, जैसे वहां पर वेदास भी लिखे गए हैं, लेकिन वेदास को पढ़ना इतना ईजी नहीं है। यहाँ पर MAHABHARATA के लिए हम जो भी लैंग्वेज यूज की गई है उसको पढ़ना थोड़ा सा ईजी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि it is a little simpler than the other text. चाहे वो वेदास हैं या प्राशथीज हैं, उनसे भी थोड़ा सा हम कह सकते हैं ईजी वे से इनको लिखा गया है। तो that's why this is a little bit easier as compare to the other text. Now we move to question number 3. Under how many heads the contents of the जो प्रेजेंट टेक्स्ट है MAHABHARATA की, उसको क्लासिफाइड किया गया है हिस्टोरियंस के द्वारा, कितने हेड्स हैं उसमें, तो बेसिकली 2 ही हेड्स हम कहेंगे। और 2 हेड्स में एक तो है डिडैक्टिक, तो आप सेकंड का देख सकते हैं। सेकंड आपका क्या है, एक सेक्शंस हैं, सेक्शंस और दूसरा डिडैक्टिक है। सेक्शंस में क्या है, आपको मिलेंगी नैरेटिव स्टोरीज मिलेंगी, जिनको इसी की लैंग्वेज में नैरेटिव कहा गया है। और डिडैक्टिक में आपको क्या मिलने वाला है, डिडैक्टिक में मिलेंगी कुछ आपको प्रेस्क्रिप्शंस, जो वहाँ की जो सोशल नॉर्म्स हैं, सोशल कल्चर्स हैं, उनके बारे में मिलने वाली हैं।
सो ये वो टू हेड्स हैं जिनके अंडर हम कह सकते हैं MAHABHARATA के टेक्स्ट को डिवाइड किया गया है टू हेडिंग के अंडर हिस्टोरियंस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, what does the didactic sections include. अब आपको ये बताना है, यहाँ पर आप क्वेश्चंस भी देख सकते हैं, बोर्ड पर लिखा हुआ है कि डिडैक्टिक सेक्शन में क्या चीज इंक्लूड करती हैं। ये ऑलमोस्ट स्टोरीज हैं और नैरेटिव्स हैं जो कंटेन करती हैं ऑलमोस्ट एक सोशल मैसेज। आप इतना ही आंसर दीजिए, क्योंकि देखिए वाइवा की ऑलरेडी मैं आपको कुछ वीडियोस दे चुका हूं कि वाइवा आपने कैसे प्रेजेंट करना है, आपकी फाइल बिल्कुल तैयार होनी चाहिए, आपके सामने एग्जामिनर बैठे होंगे और एग्जामिनर्स के सामने आपने टू द पॉइंट ही बात करनी है, वो चाहे आपके इंटरनल हैं या फिर एक्सटर्नल हैं। आपने अननेसेसरी उनसे कोई भी बात नहीं करनी है, जितना आपसे पूछा जाए टू द पॉइंट आपने आंसर देना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विद इन, अगर हम कहें within early Sanskrit traditions how the text has been described. अब टेक्स्ट को अर्ली संस्कृत ट्रेडिशंस में कैसे डिस्क्राइब किया गया है, तो इट्स वेरी क्लियर, उसको कहा गया है इतिहास। इतिहास वर्ड यूज किया गया है। इतिहास वर्ड को अगर हम देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा इसी से कनेक्टेड है। अ, अगर हम देखें लिटरल मीनिंग है इतिहास का, वो क्या होगा? अगर हम देखें सिंपल सी वर्ड्स में कि ठीक है आप बताइए इतिहास को और हम क्या कह सकते हैं, तो यहाँ पर उसका मतलब है thus it was, T H U S, thus it was हम अब बोलेंगे, इतना ही आपने बोलना है वहां पर। क्वेश्चन सेवन देखिए, who wrote the original text of MAHABHARATA. MAHABHARATA के ओरिजिनल टेक्स्ट को लिखने का क्रेडिट किसको जाता है? तो यहां पर आप एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ सकते हैं और इसका राइट आंसर क्या है, सूताज। अब सूताज एक्चुअल में कौन थे? ये लोग नो डाउट uh, अपने जो वॉरियर्स uh, होते थे, जो योद्धा होते थे, क्षत्रियज होते थे, उनके साथ रहते थे हमेशा और उनकी विक्ट्री के बारे में पोइट्री वगैरह लिखा करते थे, पोइम्स लिखा करते थे। तो यहाँ पर MAHABHARATA के बारे में कहा जाता है कि इसको जो लिखने का जो क्रेडिट है वो इनको जाता है। वो अलग बात है, एक र्यूमर ऐसा भी है, एक व्यू पॉइंट ऐसा भी है कि ये कुछ कहानियां ऐसी हैं जो सिर्फ ओरल वे से चलती आई, लेकिन बाद में आके इनको जो है टेक्स्ट का रूप दिया गया। तो सच्चाई और हम कह सकते हैं जो रियलिटी और इमेजिनेशन दोनों चीज़ें ही जो है यहाँ पर चलती हैं कुछ इमेजिनेटिव वर्ल्ड में। सो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एट है आपका, from fifth century BC who took over the story to give it a written form. अब देखिए वो स्टोरी जिसकी मैं ऑलरेडी बात कर रहा था कि ये पहले ओरल फॉर्म में थी, लेकिन बाद में उस स्टोरी को रिटन फॉर्म में जो देने का क्रेडिट किसको जाता है, तो ये क्रेडिट जाता है ब्राह्मणास को। उन्होंने जो है ये चार्ज अपने हाथ में लिया और इस जो भी उनको ट्रेडिशंस पता चलती रही उनको रिटन फॉर्म में डालने का जो काम है उन्होंने अपने हाथ में लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन है, who excavated Hastinapur in Meerut. अब मेरठ में जो कि उत्तर प्रदेश में है, उसको वहाँ पर कहते हैं कि हस्तिनापुर मिला है। हस्तिनापुर एक जगह का नाम है, उसको एक्सकेवेट करने का क्रेडिट किसको जाता है? तो यहाँ पर आपने सिंपल आंसर देना है बीबी लाल। बीबी लाल आप बोलेंगे। और अगर आपसे ये पूछ लिया जाता है कि वो ईयर कौन सा था, तो आपने ईयर यहाँ पर क्या बता देना है, इट्स वेरी सिंपल, ईयर आप बताएंगे यहाँ पर 1951 एंड 1952। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जो मुझे लगा कि आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। फिर भी इतना आपसे, आपसे बोलूँगा कि आप अभी नए हैं, for the first time in videos को देख रहे हैं, तो वीडियो के किसी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाना मत भूलिएगा। और साथ में जो, अ, एक और आपको मैं एडवाइस देना चाहूँगा कि MAHABHARATA का जो कंटेंट है almost at the end of the chapter given है, थोड़ा सा ही है, आप इसको फिर भी टेक्स्ट के थ्रू गो थ्रू जरूर कीजिएगा। और जितने भी साइड में बॉक्स गिवन होते हैं, बॉक्स में जो भी मैसेज गिवन होता है, छोटा सा जो है हेडिंग होती है, उसको आप ज़रूर गो थ्रू कीजिएगा, जिसमें, अ, एक द्रौपदी की स्टोरी भी है, एक ये भी थोड़ा सा बताया गया है कि ये कहानी जो है गणेशा को सुनाई गई थी। तो इस तरह अगर आप अपनी तैयारी करते हैं तो आपके लिए थोड़ा सा इजी हो जाएगा बोर्ड एग्जामिनेशंस को फेस करना। और सेकंड जो मेथड आप फॉलो कर सकते हैं वो सिंपल सा है कि जितनी भी डेट से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि हिस्ट्री में टाइमलाइंस का बहुत बड़ा रोल होता है, तो आप टाइमलाइन से रिलेटेड जो है आपको मटेरियल अवेलेबल होता है टेक्स्ट के अंदर, you can write it down in your notebooks. क्योंकि देखिए बच्चों, अ, हम ये नहीं कहेंगे कि we have to get only pass marks, हमें क्या करना है, हमें बहुत अच्छा स्कोर करना है, और उसका स्कोर करने का सिर्फ एक मेथड होता है कि आप टेक्स्ट को गो थ्रू जरूर कीजिएगा। No doubt whatever questions I have told you they are very helpful, और ये मैंने टेक्स्ट से ही उठाए हैं, मैंने किसी बुक से, हेल्प बुक में से नहीं लिए हैं, क्योंकि हेल्प बुक में कहीं भी इतना मटेरियल अवेलेबल नहीं होगा, 2-3 क्वेश्चन तो हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। बट मैंने टेक्स्ट बुक में से डायरेक्ट इनको लिया है ताकि आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाए। और दूसरा काम आपने क्या करना है, इसके अलावा बोर्ड के प्रैक्टिकल में जाने से पहले इन सभी के सभी क्वेश्चंस को रिवाइज ज़रूर कर लेना है, क्योंकि अगर आप वहाँ कॉन्फिडेंटली जाते हैं तो टीचर आपको अच्छे मार्क्स देगा ही देगा। आपकी फाइल को देखने के बाद जो भी आपका वहाँ का क्राइटेरिया होता है उसके अकॉर्डिंग आपको अच्छा स्कोर मिलेगा। So I hope so, uh, this, these questions are helpful. और आप कमेंट सेक्शन में जो भी आपको मैसेज देना है जरूर दीजिएगा मुझे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और साथ में ये भी कहूँगा कि फर्स्ट स्टेप इन इंग्लिश जो मैंने एक टाइटल के साथ कुछ वीडियोस देना स्टार्ट किया है, उसमें अगर आप इंग्लिश को सीखना चाहते हैं तो आप उन्हें देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर बिल्कुल बिगिनिंग से कंटेंट डाला गया है, बिल्कुल हम कह सकते हैं स्टार्टिंग से, जिसमें हेल्पिंग वर्ब से लेकर कुछ पर्टिकुलरली जो डे वाइज यूज़ होते हैं उनको जो है वीडियो 1 2 3 ऐसे जो है नाम देने वाला हूँ। सो अगर आप कनेक्टिविटी पहले दिन से रखेंगे तो till last you will get a lot more. So thank you very much and have very nice day.